दोस्तों, मुझे लग रहा है कि इंडिया में BSNL का 4G और BSNL का 5G एक साथ ही आने वाला है। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हमारे जो telecom minister हैं श्री Jyotiraditya, उन्होंने अभी एक पहली जो 5G वीडियो कॉल है BSNL से वो की है। इन्होंने डेमोन्स्ट्रेट करते हैं ना, जो ये लोग पहले डेमो निकालते हैं, कोई भी जो कंपनी होती है ना वो टेस्टिंग करती है। ऐसा नहीं होता कि यार कोई भी 5G निकला तो डायरेक्ट कस्टमर्स के पास भेज दिया, ऐसा नहीं है। इंटरनल टेस्टिंग होती है, जो मुख्य लोग होते हैं, जैसे अगर कोई प्राइवेट कंपनी है तो उसके सीईओ, अब क्योंकि ये सरकारी कंपनी है तो जो telecom minister है उनके हाथ में फोन दे दिया गया। BSNL का जो 5G नेटवर्क है जो वो लोग टेस्टिंग कर रहे हैं उससे कनेक्ट किया गया और यहां पर देखा जा सकता है कि जो telecom minister है वो किसी लेडी से बात कर रहे हैं और वो 5G पर बात कर रहे हैं। वो उसे पूछ रहे हैं कि आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं और मुझे देख पा रहे हैं, तो वो वहां से रिप्लाई कर रही है हाँ बिल्कुल अच्छे से देख पा रहे हैं। तो ये डेमोन्स्ट्रेशन है। वहां पर शायद कोई BSNL का अधिकारी है जो पूछ रहा है कि ये BSNL 5G पर वीडियो कॉल हो रही है, वो उसको मेंशन कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा वेरी गुड वेरी नाइस। तो इसका मतलब है कि इंडिया में अभी BSNL 4G का रोल आउट प्रॉपर्ली हुआ ही नहीं है और 5G की टेस्टिंग शुरू हो गई। ये कैसी बात है? बहुत सारे लोग मेरे कमेंट सेक्शन में भी बोल रहे हैं और मुझे पर्सनली भी बोल रहे हैं कि आप जो BSNL की इतनी बढ़ाई कर रहे हो, जो इतनी तारीफ कर रहे हो, भाई क्या होता है, आप 4G आया नहीं है ठीक से, क्या मजाक हो रहा है क्या? 4G आया नहीं ठीक से और मिनिस्टर 5G की टेस्टिंग कर रहे हैं। अरे भाई कोई चीज अब निकलती है तो वो पब्लिक को देनी होती है, पॉकेट में नहीं रख लेनी होती। मैं उन लोगों को ये रिप्लाई देना चाहता हूं कि लगता है आपको technology के बारे में कोई जानकारी नहीं है, नहीं है 4G और 5G कैसे काम करता है। तो इससे पहले अभी दो तीन वीडियो पहले मैंने बनाई है वीडियो कि भाई 4G और 5G का कैसे काम करती है, वो वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख लेना, आपको समझ आ जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि लोगों को कम जानकारी होती है तो वो ऐसी कमेंट कर देते हैं, कोई बात नहीं, आप मेरी वीडियो देख लो, आप सीख जाओगे। शायद आप किसी ऐसे चैनल को देखते हैं जहां सिर्फ डब्बे खुलते हैं, वो मैं बात समझ सकता हूं, कोई बात नहीं, होता है। Welcome to the family, यहां पर हम नॉलेज शेयर करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि 4G और 5G technology एक साथ लाई जा सकती है, क्योंकि यहां पर दो तरीके के 5G होते हैं, स्टैंड अलोन और नॉन स्टैंड अलोन। जो स्टैंड अलोन 5G होता है वो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट नेटवर्क होता है जिसका संबंध 4G नेटवर्क से नहीं होता। एक कंप्लीट नया infrastructure सेट किया जाता है, फॉर एग्जाम्पल जियो। लेकिन एक और technology होती है जिसे नॉन स्टैंड अलोन कहा जाता है। ये 5G technology existing 4G infrastructure पर काम करती है, फॉर एग्जाम्पल एयरटेल। अब क्योंकि आप देख रहे हो यहां पर BSNL की 5G की टेस्टिंग भी हो रही है और 4G तो आ ही चुका है बहुत सारी जगह पे, तो मैं ज्यादातर यही अनुमान लगा रहा हूं कि BSNL नॉन स्टैंड अलोन को पहले रोल आउट करेगा। इसकी खास बात यह होती है कि नॉन स्टैंड अलोन जो 5G होता है वो जल्दी रोल आउट किया जा सकता है और इसी नेटवर्क infrastructure पे बोथ 4G एंड 5G नेटवर्क को पूरी कंट्री में बहुत जल्दी पहुंचाया जा सकता है। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि यार लेट आएगा लेट आएगा, तो मैं एक अपडेट दे दूं कि BSNL के जितने भी अधिकारी हैं, बड़े-बड़े अधिकारी हैं, मैंने इंफॉर्मेशन गेन की है, वो वीकली और मंथली बेसिस पर रिपोर्ट्स नहीं ले रहे हैं, बल्कि डेली बेसिस पर रिपोर्ट ले रहे हैं कि BSNL के 5G का काम, BSNL के 4G का काम कहां तक पहुंचा। इसका मतलब यह बैठता है कि इस साल के अंत तक या उससे पहले ही आपकी सिटी में BSNL का 4G और 5G आ जाएगा। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अब BSNL के साथ टाटा की भी हिस्सेदारी हो गई है, पार्टनरशिप हो गई है। टाटा एक बहुत बड़ी कंपनी है और 15,000 करोड़ का इतने कुछ डील हुई है, तो बहुत मदद करेगी टाटा कंपनी। ऊपर से ये जो मिनिस्टर्स हैं और जितने भी अधिकारी हैं वो डेली बेसिस पर ब्रीफिंग कर रहे हैं और डेली बेसिस पर रिपोर्ट ले रहे हैं कि भाई कहां तक काम पहुंचा। बहुत ही जल्दी आपको 4G और 5G BSNL का देखने को मिल सकता है और एक आंधी आएगी जिसमें हम भी बिल्कुल हाथ आजमाएंगे। मैंने तो आजमाया भी है और आपने देखा होगा BSNL के ऊपर मैं बहुत ज्यादा वीडियो बना रहा हूं। मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि अगर मैं नहीं करूंगा ऐसा, अगर मैं नहीं करूंगा ऐसा, क्योंकि देखो टेक क्रिएटर्स में मेरा भी नाम आता है, तो अगर मैं ये नहीं करूंगा तो सारे लोगों का जो रुझान है ना वो एयरटेल, जियो इन पे चला जाएगा और प्राइवेट हाथों में सारी पावर नहीं होनी चाहिए, कुछ सरकार के हाथ में भी होना चाहिए या सरकारी सर्विस में भी होना चाहिए। BSNL अभी भी एक ऐसा सर्विस प्रोवाइडर है जो सुदूर इलाकों में प्रोवाइड कर रहा है। मैं बताता हूं कैसे। हमारे इंडिया में ऐसी बहुत सारी जगहें हैं जहां पर पॉपुलेशन डेंसिटी ज्यादा नहीं है। पॉपुलेशन डेंसिटी का मतलब होता है किसी एक एरिया में ज्यादा लोग नहीं रहते। सुदूर इलाके में, मणिपुर में, उत्तराखंड में, पहाड़ों में, अरुणाचल में ऐसे गांव हैं जिसमें कुल मिलाकर 10 ही घर हैं, 15 ही घर हैं, 20 ही घर हैं। 20 घरों में इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए प्राइवेट कंपनियां टावर नहीं लगाती। क्यों पैसा खर्च करेंगे वो? आपको पता है टावर लगाने में कितना खर्चा आता है और कितने सब्सक्राइबर्स को वो दे रहा है नेटवर्क? सिर्फ 5 घरों को। तो वो लोग वहां टावर नहीं लगाते, नहीं लगाते वो लोग। ऐसे लोगों को टावर की बहुत प्रॉब्लम आती है, नेटवर्क नहीं आते उन लोगों के। मैं ऐसे बहुत सारे यूट्यूबर्स को देखता हूं जो नागालैंड में रहते हैं, पता है वो दो-दो दिन तक वीडियो अपलोड नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि उनके नेटवर्क नहीं आते, वो पहाड़ों में रहते हैं। वहां पर प्राइवेट कंपनियां बहुत दूर दूर टावर लगाती हैं। और 5G के केसेस में आपको मालूम होगा 5G के टावर ज्यादा लगाने पड़ते हैं क्योंकि 5G की स्पीड ज्यादा होती है, बट उसका कवरेज अच्छा नहीं होता। ये technology ऐसे ही काम करती है, कुछ पर्टिकुलर बैंड्स होते हैं। वहां पर प्राइवेट कंपनियां काम नहीं करती, लेकिन क्योंकि BSNL सरकारी सुविधा है, उन लोगों के भाई जिले, गांव, एक किलो किलोमीटर का हिसाब होता है, लगाना पड़ता है उनको। सरकार का आदेश है, लगाना ही पड़ेगा, चाहे गांव में दो ही आदमी क्यों ना हो। आपको पता है ऐसी बहुत सारी जगह जहां वोट देने के लिए तीन ही करते हैं, लेकिन फिर भी वहां पर वोटिंग बूथ जो पोल होता है वो लगाना पड़ा, क्योंकि भाई कानून कानून होता है। यहां पर BSNL का रोल है, इसलिए BSNL जरूरी है, इसलिए सरकारी सेवा होनी चाहिए, सरकारी एक, एक ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जो भाई प्राइवेट कंपनी अपनी मनमानी करती ही रहे हैं और वो अपने हिसाब से चले, तो एक सरकारी हो के भाई सब लोगों को साथ लेकर चले, सबको सर्विस प्रोवाइड कराए। तो ये सरकार की चीज होनी। ऐसे ही दूरदर्शन भी बहुत जरूरी है, आपको मालूम है ये प्राइवेट जो चैनल है ना वो है, लेकिन दूरदर्शन होना बहुत जरूरी है। सरकारी टेलीफोन सर्विस, सरकारी इंटरनेट, सरकारी सब एक चीज होना बहुत जरूरी है, नहीं तो प्राइवेट कंपनियों का राज हो गया ना तो ये अपनी मनमानी करेंगे। इसीलिए BSNL को बचाना जरूरी है, और BSNL अगर कोई चीज करता है तो उसको एडवर्टाइज करना जरूरी है, क्योंकि BSNL की पता है एक ही कमजोरी है, वो बहुत सस्ते प्लान देता है लेकिन एडवर्टाइज नहीं करता। BSNL की क्या प्रॉब्लम है ना वो मैं बताऊंगा आपको कि क्यों BSNL ना पीछे जा रहा है। एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा जहां पर सब बताऊंगा आपको, लेकिन फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें, और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.